Hey guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं फेशियल, वो भी घर पे। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, लेकिन हम कोई मार्केट के फेशियल यूज़ नहीं करेंगे, हम करेंगे घर पे ही एलोवेरा फेशियल। दोस्तों, एलोवेरा हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, हमारी हेल्थ के लिए, हमारे बालों के लिए। अगर आपको एलोवेरा सही तरह से यूज़ करना नहीं आता है तो आपको पूरी तरह से इसके बेनिफिट्स नहीं पता होंगे। एलोवेरा को किस तरह से आप अपने बालों पे यूज़ कर सकते हो, बहुत सारी वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ, आप चाहें तो जाकर के देख लीजिएगा। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं एलोवेरा फेशियल। ये फेशियल क्या करेगी, हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लोई बना देगी। अगर आपकी स्किन में बिल्कुल भी ग्लो नहीं है तो आज की वीडियो देखने के बाद, ये फेशियल करने के बाद आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा ग्लो आने वाला है और हर कोई आपसे पूछने वाला है आपने ऐसा क्या किया है जिससे कि आपकी स्किन पे इतना ज़्यादा ग्लो आ रहा है। तो चलिए हम देख लेते हैं इस फेशियल को हमें किस तरह से करना है। दोस्तों, हम यहाँ पे मार्केट वाला एलोवेरा जेल यूज नहीं करेंगे, हम यहाँ पे यूज करेंगे फ्रेश एलोवेरा। अगर आपके घर में कोई प्लांट है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो नर्सरी तो डेफिनेटली होगी, आप जहाँ पर रहते हो वहां से आप अरेंज करवा सकते हो। मैंने भी नर्सरी में से ही लिया है क्योंकि मेरे घर पे भी कोई प्लांट नहीं है। तो मैंने सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमें करनी है अपनी फेस की क्लेंजिंग। कोई भी फेशियल होती है उसमें फर्स्ट स्टेप होता है क्लेंजिंग। फेस की अच्छी तरह से क्लेंजिंग करना, जिससे कि जितना भी मेकअप डस्ट आपकी स्किन पे है वो पूरी तरह से निकल जाए और आगे आने वाली स्टेप्स को जब हम करें उनके हमें पूरी तरह से बेनिफिट्स मिल पाए। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है एक piece aloe vera, fresh aloe vera लिया है, छोटा सा पीस ले लिया है, इतना आप देख सकते हो। इसको हम अपने फेस पे करेंगे रब। ये डायरेक्ट इस तरह से आपको अपने फेस पे रब करना है, इस पे मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है। बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इससे आपको अपने फेस पे रब करना है। और जब आपको लगता है थोड़ा सा ड्राई होने लगता है तो इसको इस तरह से नाखून से, नेल से इस तरह से प्रेस करते हुए आपको इसे अपने फेस पर रब करना है तब तक जब तक ये जितना भी पल्प है इसमें वो पूरा ख़त्म नहीं हो जाता है। 5 मिनट लग सकती हैं, 10 मिनट लग सकती हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अच्छी तरह से अपने फेस पे इसको रब कर लेंगे। अगर आपका फेस बहुत ज़्यादा ड्राई है <clears throat> तो अब आप क्या करोगे, इस पर थोड़ा सा हनी भी लगा लोगे। इस पर थोड़ा सा आपने हाफ टेबल स्पून के करीब हनी डाल दिया। उसके बाद आप इसको अपने फेस पर रब करोगे इस तरह से, जैसे मैं कर रही हूँ वीडियो में।
क्लेंजिंग हो चुकी है कंप्लीट। मैंने अपने फेस को वॉश नहीं किया है, आप देख सकते हो एलोवेरा जेल अभी भी मेरे फेस पे लगा हुआ है। आपको भी अपने फेस को वॉश नहीं करना है, इसको ड्राई होने देना है। काफ़ी हद तक ही ड्राई हो चुका है। अब हमें मूव ऑन करना है अपनी सेकंड स्टेप पे, which is steaming. Steaming लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपकी स्किन के पोर्स ओपन हो जाते हैं। इसके बाद जो हम स्टेप करेंगे वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगी और हमारी स्किन है डीपली क्लेंज हो जाएगी। इसीलिए आपको स्टीम लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके पास स्टीमर है तो आप स्टीमर की मदद से स्टीम ले सकते हो, या जैसे भी आपको ईजी लगे आप वैसे ले सकते हो। मेरे पास स्टीमर नहीं है तो मैं देसी जुगाड़ से लूँगी। इस तरह से टॉवल से अपने फेस को कवर कर लेंगे।
तो स्टीम मैंने ले ली है, 5 मिनट तक आपको स्टीम लेनी है अच्छी तरह से। अभी भी मैंने अपने फेस को वॉश नहीं किया है, जो स्टीम मेरे फेस पे आ गई थी बस उसको वाइप आउट कर लिया है, फेस को वॉश नहीं किया है। आप चाहें तो वॉश कर सकते हैं, पर मैंने वॉश नहीं किया है। ओके, अब हमें करनी है स्क्रबिंग। तो स्क्रबिंग के लिए हमें चाहिए होगा राइस फ्लोर यानी चावल का आटा। हाथ पे ही बना लेंगे ये स्क्रब। और एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, मैं यहाँ पे मार्केट वाला चावल का आटा यूज़ कर रही हूँ क्योंकि घर पे इतना ज़्यादा पाउडर जैसा नहीं हो पाता है, बिल्कुल पाउडर जैसा हमें चाहिए जिसमें थोड़े से ग्रैनुअल्स होते हैं। उसको अगर आप अपने फेस पर रब करोगे तो आपके फेस पे इरिटेशन आपको हो सकती है। उसके बाद next ingredient again fresh aloe vera gel, थोड़ा सा इसको मैं कर लेती हूँ मिक्स। आप चाहें तो किसी बाउल में इसको बना लें, मैं हाथ पे ही बना लेती हूँ। और अब हमें अपने फेस की करनी है स्क्रबिंग 5 मिनट तक, इससे ज़्यादा स्क्रबिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें आपको कोई भी मॉइस्चराइज़र या फिर कुछ भी चीज़ ऐड करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमने इसमें fresh aloe vera gel use किया है, उसमें ऑलरेडी बहुत सारा मॉइस्चर होता है, तो आपको कुछ और ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो मैंने अपने फेस को कर लिया है वॉश। 5 मिनट तक अच्छी तरह से अपने फेस की स्क्रबिंग की थी, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से आपको स्क्रबिंग करनी है। और मेरा फेस बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है। लिटरली आप इस फेशियल को घर पे एक बार सिर्फ ज़रूर ट्राई करके देखें, आप इसको बार बार ज़रूर फॉलो करोगे, क्योंकि इसमें मेन इंग्रेडिएंट हमने एलोवेरा जेल ऐड किया है और एलोवेरा जेल हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और ग्लोई बना देता है। अब हमें अप्लाई करना है मास्क। तो मास्क बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली है मुल्तानी मिट्टी। अगर आपके फेस को ये सूट नहीं करती है तो आप इसकी जगह पे बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। नेक्स्ट हमें इसमें ऐड करना है फ्रेश एलोवेरा जेल।
सबसे अच्छी बात यह है इस फेशियल की कि आपको बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये बहुत ही इफेक्टिव आपकी फेशियल घर पे ही आप कर सकते हो बिना पैसे खर्च किए। अगर आपके घर में प्लांट है तो फिर आपको ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एलोवेरा प्लांट है तो। अब मैं इसको करूँगी अपने फेस पे अप्लाई। ओके दोस्तों, तो फेस को मैंने कर लिया है वॉश। 2 से 3 मिनट तक मसाज की थी। मसाज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। फर्स्ट हमने जो क्लेंजिंग की थी उसमें हमने मसाज की थी, उसके बाद ये जो मैंने मास्क लगाया है इसमें मैंने मसाज की थी। तो मसाज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है किसी भी फेशियल के लिए। इसके बाद लास्ट में रोज़ वाटर, ये मेरे खुद का बनाया हुआ रोज़ वाटर है, वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिए। रोज़ वाटर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है हमारी स्किन के लिए। इसके बाद आप कोई भी मॉइस्चराइज़र अगर अप्लाई करते हो तो वो आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर रात को अगर आप इस फेशियल को कर रहे हो तो नाइट क्रीम या जो भी सीरम वगैरह आप अप्लाई करते हो वो आप कर सकते हो। <clears throat> तो दोस्तों ये थी सिंपल सी फेशियल। बहुत ज़्यादा आपका खर्चा भी नहीं हुआ था। कुछ इंग्रेडिएंट थे जो आपके घर में ही इजीली अवेलेबल होते हैं, कुछ एक्स्ट्रा आपको परचेज करने की ज़रूरत नहीं थी। इस फेशियल को आप हफ्ते में सिर्फ एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहूँगी आपने एक बार ट्राई कर लिया आप बहुत ज़्यादा ग्लोई ग्लोई आपकी स्किन हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन फर्स्ट एप्लीकेशन में ही आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। और आप इस फेशियल को अगर कंटिन्यू करते हो हफ्ते में सिर्फ एक बार तो डेफिनेटली धीरे धीरे आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो इस फेशियल को आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। सबसे अच्छी बात यह है इस फेशियल की कि इसमें हमने बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट भी यूज़ नहीं किए हैं। मास्क भी हमारा 2 इंग्रेडिएंट में बन गया था, स्क्रब हमारा 2 इंग्रेडिएंट में बन गया था, क्लेंजिंग के लिए हमें सिर्फ एक इंग्रेडिएंट की ज़रूरत थी। बहुत ही ईजी है, सिंपल है, ज़रूर ट्राई करें। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।